आप सबका स्वागत है। आज हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं 5 दिसंबर की ईश्वर वरदान की। परमपिता परमात्मा हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बता रहे हैं यहाँ पर कि हमारे अंदर कभी कभी बहुत सारी कमियां होती हैं जो छुपी रह जाती हैं, जो हमें पता नहीं चलती। मोटे तौर पे हाँ, क्रोध है, अहंकार है, ईर्ष्या है, घृणा है, नफरत है, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं उसके छोटे छोटे बच्चे भी होते हैं हमारे पास में, मन के अंदर बैठे होते हैं, लेकिन पता भी नहीं चलता वो कब किस रूप में बाहर आ जाते हैं। इन्हीं चीज़ों को अगर हम पहचान लें कि हमारे अंदर सूक्ष्म तरीके में, बहुत ही सटल तरीके में, बहुत ही गुप्त तरीके में हमारे अंदर वो कमजोरियां बैठी हैं, तो उससे हम हलचल में नहीं आएंगे, हम अचल अडोल रहेंगे और किसी भी सिचुएशन को हम पार कर लेंगे बहुत जल्दी। तो देखें आज का परमात्मा के ईश्वर वरदान कहता क्या है। परमात्मा कहते हैं अटेन्शन की विधि द्वारा हमें अटेंशन देना है, टेंशन नहीं, अटेंशन देना है कि कुछ ना कुछ तो है अंदर गड़बड़, जिस कारण से मेरे को ये जो फील हो रहा है अभी, गुस्सा आ रहा है या एंग्जाइटी फील हो रही है या कोई भी चीज़ फील हो रही है, ये मेरी ही कमजोरी के कारण हो रही है। परमात्मा कहते हैं अटेंशन की विधि द्वारा माया की छाया से स्वयं को सेफ रखने वाले हलचल में अचल भव। किसने कुछ कह दिया और हम लग गए अपना पॉइंट प्रूफ करने में कि नहीं मैं तो राइट हूं, मैंने जो सोचा वो राइट ही है। इसको कहते हैं जिद, और जिद ego का ही एक बच्चा होता है। जिद करना या रौब से कहना या उसके ऊपर टिक जाना, नहीं यही राइट है, ये सही होना चाहिए, ऐसे ही जो मैंने बोला वही राइट है। जबकि हर एक आत्मा के लिए, हर एक व्यक्ति के लिए राइट अलग अलग हो सकता है उसी सिचुएशन को लेकर के, क्योंकि उनके एक्सपीरियंसेस अलग हैं। और उस कारण से हम नाते, रिश्ते, संबंध, संपर्क को अगर तोड़ देते हैं या उनसे दूर हो जाते हैं अपने पॉइंट को ठीक करने के लिए, प्रूफ करने के लिए, तो हाँ अकेलापन महसूस होता है। इसलिए परमात्मा कहते हैं वर्तमान समय प्रकृति की तमोगुणी शक्ति, प्रकृति मतलब कि आपका शरीर भी प्रकृति से बना हुआ है, उसमें अगर कोई बीमारी आती है तो वो तमोगुणी शक्ति होगी। 5 तत्व, भूकंप आ रहा है, लावा है, चाहे टाइफून्स आ रहे हैं, हरिकेन्स आ रहे हैं, ये सारी चीजें 5 तत्वों के द्वारा हमें आती हैं, चैलेंजेस आते हैं हमें। उसके बारे में परमात्मा कह रहे हैं वो तो बाहरी रूप में हो गए चैलेंजेस। और माया की सूक्ष्म रॉयल समझदारी की शक्ति, जैसे हमने अभी डिस्कस किया, हमें पता ही नहीं चल रहा है कि हमारे अंदर ego है, jealousy हो रही है, किसी को आगे बढ़ते हुए देख करके ताली नहीं बजा पा रहे हैं, अंदर ही अंदर हम घुट रहे हैं, अंदर ही अंदर हम फील कर रहे हैं कि कैसे हो गया, मेरे को क्यों नहीं चांस मिला, jealousy, लेकिन पता नहीं चल रहा है। हमें लग रहा है कि नहीं हमें तो कंपटीशन करने चाहिए, हम कम्पीट कर रहे हैं, इसलिए हमारे अंदर ये फीलिंग आ रही है, या हम अपने आप को कंपेयर कर रहे हैं और कंपेयर तो करना पड़ेगा ताकि मैं उससे बेटर हो पाऊँ या मैं उससे बेहतर कर पाऊँ। तो अंदर जो फीलिंग हो रही है वो एक्चुअली jealousy की फीलिंग है। काफ़ी सारे लोगों को पता भी नहीं होता कि नहीं मेरे को जेलस नहीं फील हो रहा है, मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कि मेरे को अगर दिया होता ना तो मैं उससे बेटर कर लेता। ये jealousy नहीं है मेरी, नहीं मेरी jealousy नहीं है, नहीं ये jealousy भी है, ये ego भी है, और इसके बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स भी होते हैं jealousy के। औरों को बताना, देखो उसने ना ये चीज़ ठीक से बोली नहीं है, काश आपको चांस दिया होता, एंड आप वेट कर रहे हैं कि वो व्यक्ति बोले नहीं नहीं आप बोलते तो बहुत अच्छा रहता, jealousy, एंड आपने उसको पूर्ति कर दी। देखा, अपनी jealousy को आपने भर दिया किसी की महिमा सुन करके, किसी से अपनी महिमा सुन करके। एक्चुअली आपने जैसे सुना कि हाँ अच्छा, नहीं नहीं आपको नहीं, आपको अगर चांस दिया होता तो और अच्छा रहता, आप उससे अच्छा बोल सकते हैं, बस खुश हो गए, jealousy खत्म हो गई आपकी। खत्म नहीं हुई और उसमें आग लग गई है। परमात्मा कहते हैं इसलिए कि बहुत ही सूक्ष्म होते हैं माया के तरीके। बोलते हैं ना जैसे कि चूहा घर में घुस जाता है तो पता नहीं चलता कौन से कहाँ छेद कर दिया है, तो माया भी चूहे के जैसे अंदर घुस जाती है, हमें पता नहीं होता कि हमारे अंदर ये कमजोरियां हैं। फिर परमात्मा कहते हैं बच्चे प्रकृति के विकराल रूप को जान लेते हैं, लेकिन माया के अति सूक्ष्म स्वरूप को जानने में धोखा खा लेते हैं, क्योंकि इतने, इतने सटल, इतने गुप्त है ना, पता नहीं चलता कि हमारे अंदर ये कमजोरी है। हाँ, मोटे तौर पर प्रकृति के रूप का पहचान लिया कि हाँ चलो ठीक है, वेदर चेंज हो रहा है तो अपने आप को चेंज कर लें, आप गर्म कपड़े पहन लें, या अपने आप को सर्दी से बचा लें, या गर्मी से बचा लें अपने आप को, या कोई तबीयत खराब हो सकती है अचानक से, कोई दवाई खा लें फटाफट, हाँ पता चल गया कि हाँ विघ्न आने वाला है, पेट खराब लग रहा है, चलो कुछ मेडिसिन खा ली, कुछ खा लिया ताकि वो प्रॉब्लम ना आए। लेकिन जो सटल चीज़ें हैं, शरीर को छोड़ करके जो हमारे अंदरूनी दिमाग की मानसिक चीज़ें हैं, उनकी सटलिटी, उन चीज़ों को जानना पहचानना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जान ले कि क्रोध करने से आपको हेल्थ की प्रॉब्लम होती है, लेकिन क्रोध के जो सूक्ष्म सूक्ष्म तरीके हैं, इरिटेशन होना, फ्रस्ट्रेशन होना, जिद करना, इन चीज़ों से भी हमारे अंदर क्या होता है, हमारे हार्ट को दिक्कत मिलती है। ये सटल चीज़ें, बहुत सूक्ष्म गुप्त चीज़ें, इनको भी पहचानना बहुत ज़रूरी है। मोटे तौर पे क्रोध नहीं करना चाहिए, मोटे तौर पे अहंकार नहीं दिखाना चाहिए। वो चीज़ें हमें समझ आ रही हैं जो कि हमारी इस प्रकृति को भी हमें इफेक्ट करती हैं। तो परमात्मा कहते हैं आगे, सूक्ष्म स्वरूप को जानने में धोखा खा लेते हैं क्योंकि माया रॉन्ग को भी राइट अनुभव कराती है। नहीं नहीं, मेरी गलती तो नहीं थी, मैंने तो, मेरा ये भाव नहीं था कहने का, छुपा लिया, उस अंदर की फीलिंग को छुपा लिया। जो इंसान अपने साथ में सच्चा नहीं है वो परमात्मा के साथ में सच्चा कैसे होगा, और जो इंसान परमात्मा के साथ में सच्चा नहीं वो किसी के साथ में सच्चा नहीं हो सकता। तो पहले अपने आप के साथ और परमात्मा के साथ में सच्चे बनना बहुत जरूरी है। उसके लिए नम्रता का गुण बहुत जरूरी है। फिर परमात्मा कहते हैं, अनुभव कराती है, महसूसता की शक्ति को समाप्त कर देती है, झूठ को सच सिद्ध करने में होशियार बना देती है, है ना। इसलिए अटेंशन शब्द को अंडरलाइन कर माया की छाया से स्वयं को सेफ रखो और हलचल में भी अचल बनो।
क्योंकि अगर ये कमजोरी बढ़ती गई हमारे अंदर, छुपाने की कमजोरी की, नहीं नहीं मेरे को इरिटेशन नहीं हो रही है, मेरे को फ्रस्ट्रेशन नहीं हो रही है, बस मेरा कहने का भाव ही ऐसा था। हाँ थोड़ा सा मैंने तेज आवाज में बोला, लेकिन वो फ्रस्ट्रेशन नहीं था, वो कमजोरी नहीं थी, वो एक्चुअली बोलना पड़ा उस समय, क्योंकि नहीं तो वो बात नहीं मानते मेरी। तो हमने कहीं ना कहीं उस चीज़ को हमने तथास्तु कर दिया, उस चीज़ को हमने अपने अंदर बैठा लिया कि नहीं ये चीज़ तो मुझे इस्तेमाल करनी ही पड़ेगी नेक्स्ट टाइम भी। और परमात्मा कहते हैं इसका असर आपकी मानसिकता, इसका असर आपको बददुआएं कमाने में, और साथ ही साथ इसका असर आपकी सेहत के ऊपर भी हो रहा है। सोचे, दूरदेशी बने, विजनरी, कि मुझे ये छोटी सी जो कमजोरी है उसको खत्म करना है, नहीं तो मेरा भविष्य खत्म हो सकता है या डामाडोल हो सकता है। इसी को चीज को आप सीख सकते हैं आकर के ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में, और गहराई से, और 7 दिन का कोर्स करने के बाद में और गहराई आपको मिलेगी। इसके साथ ओम शांति।